हेलो फ्रेंज मेरा चैनल अपना सारा खुद बनों में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम और आप मिलकर बनाएंगे हुली स्पेशल रेसिपी पान शॉट्स पान शॉट्स बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे कुछ पान के पत्ते हम यहां चार से पांच पत्ते पान दFr सबस्ञाय काजू ँद्र आ lle काजू जो हमने गंट भीकिए रखे दे ग्रीन फूट कोलर है इसका मिस्तमाल करेंगी पान शर्वाथए यह तेस्ट के साथ बहुत अच्छा फ्लेवर भी देगी और यह है गुलकन जो गुलाब के साथ बना होता है इसका भी हम इस्तमाल करेंगे मिठास के लिए और गानिशिंग के लिए हमने रखा है आलमंड्स को बारी काट के और रोस पैटल्स ड्राइ सुखे हुए तो हम लेंगे पान के पते जिसकी डंडी हमने काट कर हटा ली है और मैंने चार पीस पान के लिए है यहाँ पे इसे हम हाथ से ही चुरी-चुरी पीसे में काटेंगे और जार में डालेंगे यह पान के पते मीठे होते हैं इसलिए हम ज्यादा गुलकंद नहीं लेंगे क्योंकि पान के भी मिठास होगी गुलकंद हमने एक बड़ा चमच लिया है यह है desiccated coconut यह भी हम इसमें एक चमच डालेंगे जिसका mention मैं पहले करना भूल गई थी यह soft मैंने तीन तरह की लिए है यह plain वाली soft है वह soft masala है और यह एक मीठी soft है जिसे हम चूरी भी कहते हैं यह भी मैंने एक चमच ली है और यह इलाइची powder जिसके बारे में मैं आपको पहले नहीं बता पाई थी और यह है काजू जो मैंने गंटे भीगो के रखे थे वो भी हम डालेंगे और यह है पान चटनी जो मैंने बताया था फ्लेवर देगा और बहुत अच्छा टीस्ट भी इसका होता है तो यह भी हम आधा जमच इसमें डालेंगे और साथ ही हम इसमें डालेंगे ग्रीन कलर यह बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहो तो इसे स्किप कर सकते हो पर इसके साथ बहुत ही अच्छा कलर आता है यहां मैंने तीन सौफ दिखाई है पर आप किसी भी एक सौफ का इस्तवाल कर सकते हैं और कोकोनट मिल्क बनाने का तरीका मैं आपको बता दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर वो लिंक देख सकते हैं अब हम इनको एक साथ पीस लेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे जा तो आप इसे होली वाले सेम डे आप सुबह सुबह बना लिजेगा और अगर आपने इसको तीन-चार दिन पहले बनाया है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है ये फ्रीज में आराम से एक हफ्ते तक आप इसको रख सकते हैं अगर आप चाहो तो एक महीने तक भी इसको रख सकते हो मगर इसको फिर आपको फ्रीजर में रखना होगा तोड़ा सा coconut milk डाल के पीज के इसको रखा क्योंकि हमने इसको अभी नहीं बनाना था जब आप इसको पीना चाहो या किसी को सर्फ करना चाहो उसी वक्त इसमें आप coconut milk और डालके इसको बढ़ा लिजेगा इसको पतला कर लिजेगा अगर आप coconut milk नहीं add करना चाहते हो आप कोई भी milk इसमें add कर सकते हो इसकी वजाए आप इसमें cow's milk या packet वाल जो दूद आता है वह भी add कर सकते हो और तयार है आपका पान शॉर्स अब हम इसको गानिश कर लेते हैं यह हमने इसमें almonds बारी काटके रखे थे वह डाल रहे हैं और यह रोज की पत्तियां रोज पैटल्स हमने सुखा के रखे थे वह हम इसमें डाल रहे हैं इसके साथ बहुत खुबसूरत बंक खोड़कर काता है एक देखने में रिस्तॉरून में इसे खाना खाने के बाद सब किया जाता है ताकि जो खाना हमने काता हुता है वह अच्छे से डाल सकते हो हमने इसका healthy version बनाना था इसलिए हमने coconut milk add किया है और इसमें मठास डालने के आपको अलग से जरूरत नहीं है लेकिन आप फिर भी अगर इसमें डालना चाहो तो honey add कीजिएगा sugar add ना करें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है यह आपको बहुत पसंद आए पान के पत्तों के बहुत सारे फाइदे होते हैं यह सिर्फ खाना ही डाइजिस नहीं करता बलकि अगर किसी को बुखार हो जाए तो पान के पत्तों को अगर बॉयल करके उसके पानी को अगर एक एक चमच करके दिन में दूबार दिया जाए तो बुखार उतर जाता है पान तो बस इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ जुड़े रहे है मेरे साथ और इस होली बहुत इंजोई कीजे हैपी होली